अंजनगाव सुर्जी में मुवमेंट फॉर पीस और जस्टिस फॉर वेलफेर महाराष्ट ने बानकाम मजदुरों की मांगो को लेकर चिलादिकारी एवं सायक आयुक्तों को निवदन सोपा अंजनकाव सुर्जी में मुवमेंट फॉर पीस और जस्टिस फॉर वेलफेर महाराष्ट ने बानकाम मजदुरों को उचित लाब ना मिलने के संदर में जिलादिकारी तता साहय कामगार आयुक्त को निवदन सोपा जिसमें MPJ के अध्यक्ष डाक्टर अहमद अल्ला खान ने कामगारों के समस्याओं का जिक्र किया इस सम्मद में उन्होंने जिले के पालक मंदरी प्रभीन पोटे को कई बार निवदन दिया परन्तों अभी तक मजदुरों की समस्याओं का कोई हल नहीं लिकला जिन मांगों के लेकर अहमद उल्ला खान ने निवदन दिया उसमें प्रमुक रूप से प्रमाण पत्र लेने के लिए ग्राम पंचायत नगर परशद से लेकर साहे कामगार आयूप तक कई बार चक्कर लगाने पड़ते हैं प्रमाण पत्र पर तारि himself आवक जावक नमबर नहीं रहता है इंजिनेर की साइन नहीं रहती है फार वरने के बाद 2-3 साल तक सुविदाव का लाब नहीं मिलता है मजदूरों के सबी सुविदाव का लाब मजदूर नहीं उनके बच्चों को नहीं मिला तो MPJ ने बड़ा अंदोलन छेड़ने की चियतानी रिशाइशन को दी है। हमारे समाताता साजीत सवजागर की खास रिपोर्ट कागद नहीं हमें सामाले बलाता था में दोंचे रूपए खर सकुरून यह परन्त यह तो आमले पोर्ट रहाए कि नहीं है। दाक्टर रहमद उल्ला खान तालुक काद्देख MPJ अंजन गाओ सूर जी माननिय कलेक्टर साहिब के आफिस में हमने बानकाम मजदूरों के साथ में निवेदन दिये और इससे पहले 35-2018 को में निवेदन दिये थे जिस पर कोई आज तक कारवई नहीं की गई यह बानकाम मजदूरों को बार बार अंजन गाओं से अंजन आना पड़ता है और इनको रिटन करते हैं और योजना का लाब आज तक के मिला नहीं तो हमारी डिमान यह है सरकार से माननिय कलेक्टर साहिब के माद्यम से के तुरंत मजदूरों को जो आज तक के जिन फारम को भरा गया योजना के उन फारमों की जो है तो कारवई की जाए उनके फारम की जो योजना उनको दी जाए उसका लाब दिया जाए और मजदूरों को आने जाने के लिए सैकल दी जाए और मजदूर साहब के बाद्याम से मुक्यमंतरी जी और बानकाम मिनिस्टर साहब से हमारी रिक्वेस्ट है